एलो फ्रेंड्स आजें तमारी साथे शेर करीज चोखाना लोट साथे बनती फरसी पूरी के पछी राइस पापड़ी नी रेसिपी तो चोखाना लोट साथे बनती फरसी पूरी क्रिस्पी तो बने चे पन खनी वार ते कड़क बनी जाती होई छे फण आजें तमारी साथे परफेक्ट माप अने एवी टेप शेर करीज के तमारी पूरी पहली जवार माँ एक दम फरसी अने खस्ता तयार था से तो तहवारोनी उजवनी माँ एक दम ओचा खर्चा माँ आँ पूरी डब्बो भरीने तयार थाए छे तो जालो रेसिपी शरू करिये साथी पहला फरसी पूरी बनावा मैं यहां वज़न मां 500 ग्राम अने कप्थी मां प्ये तो साड़ा चार कप एलेके चार कप नियुपर अड़धा कप जिटलो चोखानू लोट ली देलो छे तो में आर इतनो लीसो चोखानू लोट के जेनो प्योग आपणे खीचू बनावा माटे करता हुए तेज ली देलो छे हावे में ये बटर ली देलो छे तो यापणे बटर रूम टेमपरेचर पर होए तेवू लेवानू छे डायरेक फ्रीज मां थी नथी लेवानू तो वज़न मां 100 ग्राम अने गर्मा रहेली आरितनी मोटी चमची ना माप थी आठ मोटी चमच जिटलो बटर ली देलो छे गसी ने लोट मां एकदम सारी ते मिक्स करी लेवानू छे 500 ग्राम चोखाना लोट सा थे में 100 ग्राम जेटला बटर नो उप्योग करेलो छे जो गर मां बटर ना होए तो तम्ये तेनी जेगे गरम घी नो उप्योग पन करी शको छो पन बटर थी वधू सार रिजल्ट आव अफे तल अने मिया या वनफोर्थ काप अने फक्त चार मोटी चमचेटली मगडी दाड ने बे थी त्रोणोंक लाग मडे पलाडी दी देलियाती तो दाड पलेडी ने सौफ्ट थाई गेचे तेने एड करी देये तो दाड नो क्रंची स्वाद पूरी मा एकदम सरस लागे साथे बे मोटी चमचेटली लीला मर्चानी पेस्ट, हेक मोटी चमचेली आदुनी पेस्ट तो आदु अने मर्चा एड करवा थी पूरी नो स्वाद एकदम सरस लागेचे साथे मियाई या पंदर थी वीस नंग जेटला लिमडाना पाण ने जिना सुधारीली देला आता अने स्वात्प्राणे मीठ那我們 एड करी दाए औने बध्धी ज्वस्तुने लोट मा सार रिते मिक्स करीले या तो बध्धी ज्वस्तु लोट मा एकदम सार रिते मिक्स थेगेचे आवे लोट बंधवा माटे आपले ठंडाक के रेगिूलर पाणी नोप्योक नाथी करवानो तो पाणीने गरम करवा माटे महीं आप पैन राखेलू थे, तेमा बे कप जेटलू पाणी एड करी देए, अने तेने सारीत गरम करी लएए तो लगबग बे मिनिट माज आपणी एकदम सारीत गरम थेने उकडवा लाईगू छे, तो हावे तेने लए लेए अने हावे लोट माँ पाणी ने एड करता जेने चमची नीमद थे सारीते मिक्स करी लए तो शर्वात माबड़ू पाणी एकदम गरम होवा थी, आपणी तेने लोट माँ आरीतनाच मिक्स करवानू छे तो फरसी पूरी नो लोट आपने ना वधू पड़तो कठाण के ना वधू पड़तो ठीलो पाण मेडियम सौफ्ट बांदवानों छे, एले पाणी आपड़े त्यां थी एड करवानू छे तुमें ये बद्दूज पाणी एड करी देलू छे, आवे मिक्षर ने हाथ डाड़ी शकाए थिटलूज ते गरम छे, एटले हाथ नीमद थी तिने एकदम सारीते फिगू करी लईये तुमें पूरी माटेनों लोट बंधाए गयो छे, जो आ समय तमारो लोट थोड़ो पन कठाण होई, क्ये पची छुटो छुटो रहतो होई, तो थोड़ो पाणी एड करी ने लोट ने आर इतनो मीडियम सौफ्ट करी ले जो तुमें लोट बंधाए गयो छे, ठंडा पाणी नी जगे, चोखाना लोट नी फरसी पूरी बनावती वक्ते आपणी गरम पाणी नोवप्योग करवानों छे, गरम पाणी ने लिदे चोखाना लोट मा एक बाइडिंग आवे छे, जो आपणी लोट ने मीडियम सौफ्ट बांधवानों छे, जो आपणी लोट वधू पड़तों कठना से, तो पूरी बराबर नई वणी शाकाए, आने जो लोट धीलो हसे, तो पूरी तड़े आपछी थोड़ी चावड लाग से, तो है तैयार सेला लोट मा थी पूरी बनाव माटे थोड़ो लोट हात्मा लई ल आइक दम सारी तै मसरी लई ये तो लोटने थोड़ो मसर्वाथी ते शोफ्ट थाई जाए बनाव मेड लोट ने जणजेट वगर फटा फट पूरी ने तयार करवा मियाई या एक प्लास्टिक नी शीट राखिली चे। प्लास्टिक नी शीट उपर आहरीत ना थोड़ा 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 अंतरे राखी देए अने हवे शीट ने आहरीत ना बंद करी देए अने हवे में आहरीत नो राउंड शेप नो वाट खोली देलो छे तेने लुवा उपर आरितना थोड़ो प्रेस करता जैने पूरी ने तयार करी लेगे तुम्हें बद्धाज लुवाने प्रेस करी देला छे अवे प्लास्टिक नी शिट ने खोली लेगे हने एक पूरी ने आतमा लेइने जोई है तो तमे जोई शाको छो के फक्त एक मिनिट मा आपड़ी छानांग जेटली पूरी तयार थाई छे तयार थाईली पूरी नी थिकनेस आपड़े आरितनी मीडियम राखवानी छे अहिं आपड़े पूरी ने वधुपरती जाड़ी के वधुपरती पतली नथी करवानी तोय तयार करेली पूरी ने आपणे ड्राई नाथी थावा जानी जो पूरी आपणे वधुपडती करी ने ड्राई करी देशू तो तड़ती वक्ते ते बराबर नहीं थाई तोय पूरी ने तड़वा माटे में मीडियम गेस नी फ्लेम पर तेलने गरम करीली देलू छ थोड़ो लोटनो टुकडो तेलमा एड करीने जोईये तो तमें जोई शको छो के तेलमा थोड़ी वा रहीने लोट तरा तज उपर आवी जाये छे मीन साबडू तेल मीडियम गरम छे जे पूरी थरवा माटे एकदम परफेक्ट छे तोय तैयार करेली पूरी ने तेलमा तड़वा माटे एड करी देये तो पूरी तेलमा आर इतना उपर आवे एले जाला नी मज़त थी तेने बनने बाजू फेरवता जे ने गुल्डन ब्राउनाने क्रिस्पी थाए त्या सुधी तड़ी लईये तो याबले पूरी ने मीडियम टू हाई गेस ने फ्लेम परच कूक करवानी छे तीमा आगेस पर जो पूरी ना कूक करशू तो ते कड़क थाई जसे तो पूरी नी एक बैशन तरता लगबग 6-7 मिनेट जहू थाईग्यों छे अने ते बननने बाजू थी एक दम सारी ते तड़ाईने क्रिस्पी थाईगे छे तो ये तड़ाईली पूरी ने जहारामा लई लई ये जथी वद आनू बद्धूश थेल निकड़ी जाई धबड़ी एक दम क्रिस्पी अने जोत्ताज खानू मन थाई जाई एवी राईस पापड़ी के पची जोखानी फरसी पूरी थायार थेगे छे छे ने बनावी एकदम सैली तो में लोट माथी बद्धीज पूरी ने तयार करीली देली छे अन्हें तमें जोई शकोचो के मुट्टो थाड़ भरी ने अपड़ी पूरी तयार थेगे छे हाज मालाईने पूरी ने तोड़ी ने जोई ए तो ते क्रिस्पी होवानी साथे एकदम फरसी तयार थेचे एकदम आरी ते तेने जरूरशी ट्राई कर जो तव डबब भरी ने फरसी पूरी तयार थेगे छे पूरी ने तड़ती वक्ते अपड़े ये वात नो खाज द्यान राखवानुँछे कि अपड़े गेसनी फ्लेम मीडियम टु हाई अज राखवानी छे अपड़े पूरी ने क्यारे लो गेसनी फ्लेम पर नथी तड़वानी कारके पूरी चोखाना लोट साथे बने ली छे जो आपने तेने लोग गेस नी फ्लेम पर तर्सू तो ते चवड थे जसे तवे तैयार थेली पूरी ने साउ करी लेगे तो तेहवारों मां एक सरकी मेंदा नी फरसी पूरी थी कईक अलग एक वार चोखाना लोट नी फरसी पूरी के पजी राइस पापड़ी घरे बनावा लखे ली रेसीपी जोती होई तो मैं वेबसाइट नी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स मां आपे ली छे जो तमने मारी आज नी रेसीपी गमी होई तो मैंने कम्मेंट सेक्षन मां जरूर थी केजो साधे मारा वीडियो ने लाइक और फ्रेंड्स और फेमेली मां शेर करजो और मारी चैनल ने सब्सक्राइब करवानू ना बोल सो तो फरी मड़िये एक नवी रेसीपी साथ है